हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel crazy designs. आज के इस photoshop tutorial में हम सीखेंगे हम किस तरह से मल्टीपल इमेजेस को कंबाइन करने के बाद एक double exposure image को क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, मैं आपको ओरिजिनल इमेजेस भी दिखा देता हूँ। ये देखिए, हमने इन दो इमेजेस को कंबाइन करते हुए एक double exposure image को क्रिएट किया है, जो कि फाइनल रिजल्ट आप ये देख सकते हैं। तो ये हम किस तरह कर सकते हैं, चलिए देखते हैं। इस double exposure image को क्रिएट करने के लिए हम दो इमेजेस का यूज़ करेंगे। एक इमेज इस वक्त आप स्क्रीन पर देख रहे हैं और एक इमेज हम ये वाला यूज़ करेंगे। सबसे पहले हम इस वाले इमेज को इस तरह से ड्रैग करेंगे और इस विंडो में लाने के बाद यहाँ इसको रिलीज़ करेंगे अपने माउस को। अब हम इसकी ओपेसिटी को थोड़ा कम कर देते हैं। मैं ऑलमोस्ट इसकी 40% कर देता हूँ। इससे हमें पीछे वाला इमेज भी दिखेगा और हम इसको बहुत आसानी से एडजस्ट कर सकते हैं। अब आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल टी प्रेस कीजिए, हम इसकी सिलेक्शन बनाएंगे। कंट्रोल ज़ीरो प्रेस करेंगे, हमें इसकी जो बाउंड्रीज हैं वो दिखेंगी। अब हम इसको एडजस्ट करना चाहते हैं जहाँ भी हम वहाँ करेंगे। मैं ऑलमोस्ट इसको यहाँ सेंटर में ले आता हूँ। कंट्रोल प्लस करेंगे, थोड़ा सा इसको हम जूम इन करेंगे। यहाँ एडजस्ट करने के बाद हम यहाँ से ओके कर देंगे। अब हम कंट्रोल ज़ीरो प्रेस करते हैं इसे फिट टू स्क्रीन देखने के लिए। इसकी ओपेसिटी को वापस 100% पे ले आएंगे। अब हम अपने कीबोर्ड से W प्रेस करेंगे या आप यहाँ से भी क्विक सिलेक्शन टूल सेलेक्ट कर सकते हैं। इसका साइज़ हम थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लेते हैं। हमें इस वाले स्काई की सिलेक्शन बनानी है जो कि इस वाले इमेज में है। इसको सिलेक्ट रखते हुए हम ये देखिए इस तरह से मैं ड्रैग करता हूँ और यहाँ पे इसकी सिलेक्शन बन गई है। इस सिलेक्शन को हम सेव कर लेंगे फ़िलहाल, इसको हम बाद में यूज़ करेंगे। मैं आपको बताऊंगा जब हमने ये यूज़ करनी है। हम यहाँ से सिलेक्ट में जाएंगे और यहाँ से यूज़ करेंगे सेव सिलेक्शन। यहाँ आप कोई भी नाम दे सकते हैं इसका, मैं स्काई लिख देता हूँ और यहाँ से ओके कर देंगे। अब हम कंट्रोल डी से इसको डीसेलेक्ट कर देंगे। हमने जो सिलेक्शन बनाई थी वो आपके चैनल्स में ये देखिए यहाँ पे लास्ट में ये स्काई के नाम से शो हो रही होगी। अगर आपके चैनल्स यहाँ पे नहीं आ रहे हों तो आप यहाँ से जाइए विंडो में और ये चैनल का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे तो आपके ये लेयर पैनल के साथ यहाँ चैनल्स दिखने लगेंगे। हम लेयर्स पे वापस आ जाते हैं। इस वाली लेयर को फ़िलहाल हम हाइड कर देंगे। अब हम इस वाली लेयर को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से हमें सब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है। इसके लिए आप फिर से क्विक सिलेक्शन टूल सेलेक्ट कीजिए, आप यहाँ से भी कर सकते हैं। इसका साइज़ मैं थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लेता हूँ। आप लेफ़्ट ब्रैकेट और राइट ब्रैकेट से इसका साइज़ कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए इसको इस तरह से हम ड्रैग करते हुए सिलेक्ट करेंगे, इसकी सिलेक्शन बनाएंगे एक, थोड़ा जूम कर लेते हैं यहाँ पे और इसकी सिलेक्शन को बेहतर करते हैं। इसी तरह से इस तरफ से भी कर लेंगे और यहाँ से भी इसकी सिलेक्शन बेहतर कर लेंगे।
अब हम वापस कंट्रोल ज़ीरो प्रेस करेंगे, फिट टू स्क्रीन देखते हैं इसको। सिलेक्शन बनाने के बाद आप इस टॉप वाली लेयर को फिर से अनहाइड कीजिए और इसको सिलेक्ट करते हुए यहाँ से हम लेयर मास्क ऐड करेंगे। आप देख सकते हैं इस वाली लेयर पर लेयर मास्क ऐड हो चुका है जो कि हमने इसकी सिलेक्शन के साथ किया था। इसका हम ब्लेंडिंग मोड भी चेंज करेंगे। हम यहाँ नॉर्मल पे क्लिक करेंगे और यहाँ से यूज़ करेंगे स्क्रीन। नेक्स्ट स्टेप में हम यहाँ से जाएंगे एडजस्टमेंट लेयर में और यहाँ से हम यूज़ करेंगे कलर लुकअप। यहाँ आने के बाद आप थ्री डी लट फाइल के इस ड्रॉप डाउन पे क्लिक कीजिए। यहाँ बहुत से लट्स आपको मिल जाएंगे, आप कोई भी चूज़ कर सकते हैं। मैं फ़िलहाल यहाँ लेट सनसेट के नाम से एक थ्री डी लट है, इसको यूज़ करूँगा। अब हम इसको यहाँ से बंद कर देंगे। अब हम फिर से इस वाली लेयर को सिलेक्ट करेंगे। इसको सिलेक्ट करने के बाद आप अपने कीबोर्ड से जी प्रेस कीजिए, हमें ग्रेडियंट टूल सेलेक्ट करना है। हम यहाँ पे एक ग्रेडियंट अप्लाई करेंगे जो कि ब्लैक कलर का होगा। आप जी प्रेस कीजिए, आप ग्रेडियंट टूल यहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हैं। ये सिलेक्ट करने के बाद आप इस वाली बार पे क्लिक कीजिए और हमें यहाँ बेसिक्स में जाने के बाद हम इस वाली लेयर को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से ओके कर देंगे। आपका फोरग्राउंड कलर ब्लैक होना चाहिए। इसकी ओपेसिटी हम हंड्रेड परसेंट रखेंगे और ये जो फर्स्ट वाला आइकन है इसको हम एक्टिव रखेंगे, लीनियर। अब हम थोड़ा सा जूम आउट कर लेते हैं और यहाँ से ड्रैग करेंगे शिफ्ट प्रेस करते हुए और ऑलमोस्ट यहाँ सेंटर में ले आएंगे। फिर यहाँ लाने के बाद हम इसको छोड़ेंगे, इस तरह से ये हम ग्रेडियंट ऐड कर देंगे। कंट्रोल ज़ीरो प्रेस करते हैं, हम इसे फिट टू स्क्रीन देखते हैं। नेक्स्ट स्टेप में हम यहाँ थोड़ी सनलाइट ऐड करेंगे जो कि इस रोड और स्काई को आपस में मर्ज भी करेगी। इसके लिए आप सबसे पहले यहाँ से एक न्यू लेयर ऐड कर लीजिए जो कि इस वाली लेयर के ऊपर होगी। हम यहाँ इसको सिलेक्ट करते हैं और यहाँ से एक न्यू लेयर ऐड कर लेते हैं। ये ब्लैंक लेयर है, इसका हम ब्लेंडिंग मोड चेंज करेंगे। यहाँ नॉर्मल पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम यूज़ करेंगे स्क्रीन। अब आप अपने कीबोर्ड से बी प्रेस कर लीजिए, हमें ब्रश टूल सेलेक्ट करना है। इसकी ओपेसिटी को हम फ़िलहाल 75 टू 80 परसेंट रखेंगे। मैं यहाँ 80 परसेंट कर देता हूँ। फ्लो इसका हम 100 परसेंट रखेंगे। हार्डनेस इसकी हम ज़ीरो रखेंगे। आपका फोरग्राउंड कलर वाइट होना चाहिए। इसके बाद हम यहाँ बिल्कुल सेंटर में लाने के बाद ऑलमोस्ट यहाँ हम एक क्लिक करेंगे। आप देख सकते हैं उसने लाइटिंग ऐड कर दी है। अब लास्ट स्टेप में हम इसके आप ये एजेस देख सकते हैं ऊपर, ये इसके एजेस हैं। हम इन एजेस को भी मर्ज करेंगे। इसके लिए आप इस टॉप वाली लेयर को सिलेक्ट कर लीजिए। हम इसका एक स्नैपशॉट बनाएंगे। इसके लिए आप अपने कीबोर्ड से control alt shift and E press कीजिए और आप ये देख सकते हैं यहाँ एक स्नैपशॉट बन चुका है। अब हम इसी लेयर को सिलेक्ट रखते हुए इसकी एक फिर से सिलेक्शन बनाएंगे जो कि मेन सब्जेक्ट है। इसके लिए ये देखिए इसकी हमने सिलेक्शन बनाई थी। आप इस मास्क पे क्लिक कीजिए, कंट्रोल प्रेस करते हुए हमने क्लिक करना है। ये देखिए इसकी सिलेक्शन बन चुकी है। आपकी लेयर ये वाली सिलेक्ट होनी चाहिए जो कि हमने स्नैपशॉट लिया था। अब हम जाएंगे यहाँ से सिलेक्ट में मॉडिफाई और यहाँ से यूज़ करेंगे एक्सपैंड। यहाँ आने के बाद हमें दो से तीन पिक्सल इसको एक्सपेंड करना है इसकी सिलेक्शन को। इसके लिए मैं फ़िलहाल यहाँ दो पिक्सल दूंगा और यहाँ से ओके कर देंगे।
हमारी ये सिलेक्शन उसने दो पिक्सल्स एक्सपेंड कर दिया। मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। ये देखिए, ये यहाँ से एक्सपेंड हो चुकी है। कंट्रोल ज़ीरो प्रेस करते हैं, फिट टू स्क्रीन देखते हैं। इसके बाद हम यहाँ से आएंगे चैनल्स में। हमने ये सिलेक्शन बनाई थी स्टार्ट में, आपको याद होगा, जो सिलेक्शन है ये हम यहाँ यूज़ करेंगे। इस सिलेक्शन को सिलेक्ट करने के लिए हम ऑल्ट एंड कंट्रोल प्रेस करते हुए अगर इस पर क्लिक करेंगे तो वो इस वाली सिलेक्शन को इसमें कन्वर्ट कर देगा। ये देखिए, मैं ऑल्ट एंड कंट्रोल प्रेस करते हुए इस पर क्लिक करूँगा तो उसने ये वाली सिलेक्शन बना दी है। अब हम लेयर में वापस आएंगे। आपकी इस वक्त सिलेक्शन क्या है इसको देखने के लिए अगर आप अपने कीबोर्ड से क्यू प्रेस करेंगे तो वो क्विक मास्क इस पर अप्लाई करेगा। ये देखिए, मैं क्यू प्रेस करता हूँ तो आपकी सिलेक्शन वो दिखा रहा है कि इस वक्त क्या सिलेक्शन है। मैं फिर से क्यू प्रेस करूँगा, वो मास्क को ख़त्म कर देगा। अब हम इसको इन्वर्स कर देंगे, यानी ये जो सिलेक्शन थी इसको हम इन्वर्स करेंगे, उल्टा करेंगे। इसके लिए आप अपने कीबोर्ड से control shift and I press करेंगे। ये देखिए, control shift and I press किया, ये उसने इन्वर्स कर दिया। मैं आपको फिर से क्यू प्रेस करके दिखाता हूँ। ये देखिए, ये इन्वर्स हो चुकी है। अब हम वापस सिलेक्शन में जाने के लिए फिर से क्यू प्रेस करेंगे। इस तरह इन्वर्स करने के बाद नेक्स्ट स्टेप में आप यहाँ से आई ड्रॉपर टूल सेलेक्ट कर लीजिए। आप अपने कीबोर्ड से आई प्रेस करेंगे तब भी आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। ये करने के बाद आप अपने इस एजेस के ऊपर आप थोड़ा जूम कर लीजिए यहाँ, और यहाँ इस वाले एज से बिल्कुल यहाँ से हम एक सैंपल कलेक्ट करेंगे। इसके लिए आप यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। सैंपल लेने के बाद थोड़ा जूम आउट कर लेते हैं हम। आप अपने कीबोर्ड से फिर बी प्रेस कीजिए, ब्रश टूल सेलेक्ट करना है हमने, और इसका साइज़ थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लेते हैं, ऑलमोस्ट इतना। इसकी ओपेसिटी को मैं फुल कर देता हूँ, 100% कर देता हूँ। और ये देखिए हमने सैंपल लिया था। अब मैं क्लिक करूँगा इस पर तो वो सैंपल को अप्लाई कर रहा है, यानी उसके एजेस पे उस वाले सैंपल को उसने अप्लाई कर दिया। दो से तीन दफ़ा क्लिक करने से ये इस पर अप्लाई कर देगा। अब हम कंट्रोल डी प्रेस करेंगे, इसको डी सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल ज़ीरो से इसे फिट टू स्क्रीन देखते हैं। अब आप देख सकते हैं हमारा double exposure image रेडी हो चुका है। इस तरह step by step अमल करने के बाद आप भी किसी इमेज को डबल एक्सपोजर में कन्वर्ट कर सकते हैं। मैं इन इमेजेस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आप इन इमेजेस को यूज़ करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। आई होप आपको आज का Tutorial अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू Tutorial के साथ। Thank you.